हे गाइस, तो कैसे हो आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ring pay later एप्लीकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी ring pay later एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं और दोस्तों आपने जो है इस एप्लीकेशन में लिमिट को ले रखा है और आप उस लिमिट को जो है कहीं भी किसी भी क्यूआर कोड की मदद से अगर उसको ट्रांसफ़र करते हैं तो आपका पेमेंट जो है फेल्ड हो जाता है। कुछ इस तरह से यहाँ पर सामने आपके सामने लिख के आता है, यहाँ लिखा है error loading QR code details please इसके अंदर क्यूआर कोड अगेन। अब मतलब कि जो है मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जो है आप अगर रिंग टू रिंग, मैंने कस्टमर केयर से बात करी, अगर आप जो है रिंग के मर्चेंट अकाउंट पे पैसे को ट्रांसफ़र करेंगे तो आपका जो है यहाँ पर ट्रांजैक्शन फेल्ड नहीं होगा। उसके बावजूद भी जो है अगर हम रिंग मर्चेंट अकाउंट पे अगर पैसे को ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके बाद में जो है यहाँ पर पैसा हमारा जो है ट्रांजेक्शन है वो यहाँ पर फुल फेल्ड हो जा रहा है। तो इसका दोस्तों क्या कारण है और कैसे हम जो है अपनी लिमिट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में जानेंगे। और दोस्तों साथ में मैं आपको बता दूँ कि ring pay later एप्लीकेशन में एक न्यू अपडेट आया है, वो अपडेट क्या है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं आखिरकार जो है ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, हमारा ट्रांजैक्शन जो है फेल्ड क्यों हो जा रहा है। तो उससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो साथ में बेल आइकन वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों हम आपको इस तरह के काम के इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं अपनी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री में आ जाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर छः सात ट्रांजैक्शन किए हैं, दस बारह, जहाँ पर आप देख सकते हैं सभी की सभी ट्रांजैक्शन जो है यहाँ पर फेल्ड है। और यहाँ पर देख सकते हैं फेल्ड होने का कारण इसका क्या है वो भी मैं आपको बता ही देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर जो है ऐसा नहीं है कि एप्लीकेशन फ्रॉड है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं वो कमेंट करते हैं कि एप्लीकेशन फ्रॉड है, ये लिमिट सिर्फ दे देती है, इसको ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं। दोस्तों ये कंपनी जो है, ये एप्लीकेशन जो है, मैं आपके लिए बता दूं, ये जो अभी एक महीने पहले इसके जो है डाउनलोड 500 के थे, मतलब कि जो है 5 लाख डाउनलोड थे, लेकिन अब जो है इसके 50 लाख जो है यहाँ पर डाउनलोड हो चुके हैं, मतलब कि 5 मिलियन से भी प्लस जो है इसके डाउनलोड हो चुके हैं। तो इस मेरे कहने का मतलब ये है कि इसमें जो है यहाँ पर शुरुआत में जो है ये कंपनी में जो है कम यूज़र थे, उसके बाद में अभी एक महीने में जो है इतने ज़्यादा यूज़र बढ़ गए हैं, जिसकी वजह से दोस्तों इसमें जो है कोई ना कोई बग आ गया है और टेक्निकल इशू आ गया है। इस पर दोस्तों काम चल रहा है, बहुत जल्दी ये जो आपके ट्रांजैक्शन फेल्ड हो रहा है इस पर दोस्तों जो है आपको सॉल्यूशन देखने को मिल जाएगा। मतलब कि आपका जैसे पहले ट्रांजैक्शन हो रहा था सक्सेसफुल, उसी तरह से आप जो है यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। दोस्तों आपने देखा होगा शुरुआत में ये जब कंपनी आपको लिमिट दे रही थी तो उसको हम जो है आसानी से विड्रॉल कर पा रहे हैं, मतलब जो है पैसा ट्रांसफ़र कर पा रहे थे। लेकिन जैसे ही इसमें जो है यूज़र बढ़े उसके बाद में यहाँ पर जो है जो भी आपको पैसा मिलता है उसको आप जो है ट्रांसफ़र करते हैं तो आपका पेमेंट फील्ड बता देता है, ट्रांजैक्शन फील्ड बता देता है, error loading QR code से डिटेल्स प्लीज़ ट्राई अगेन, कुछ इस तरह से लिख के आ जाता है। तो दोस्तों आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें, इस पे दोस्तों कोई भी टेक्निकल इशू है इस पर जो है इसकी टीम काम कर रही है। तो जैसे ही इसका जो है सॉल्यूशन आ जाता है तो हम आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करा देंगे। तो उसके लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और जो साथ में घंटी वाला बटन है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि हम जैसे ही कोई न्यू वीडियो लाएँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप हमारी वीडियो को मिस ना कर पाएँ।
तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं अब इसमें जो है इस एप्लीकेशन में न्यू अपडेट क्या आया है। न्यू अपडेट दोस्तों आप सब लोग जानते होंगे कि अभी पहले तो कुछ दिन जो है यहाँ पर क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन आ गया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है अभी एक दो दिन पहले यहाँ पर एक जो है और यहाँ पर एक अपडेट आ गया है। यहाँ पर मोर के सेक्शन में आप सेक्शन में आएंगे, यहाँ पर आने के बाद में आपको जो है बाकी सारी एप्लीकेशन की तरह यहाँ पर जो है आप इस लिमिट से अपना मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, डी टी एच रिचार्ज कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल यहाँ से पे कर सकते हैं और यहाँ पर जो है अपना सिलेंडर बुक कर सकते हैं, इंश्योरेंस की किस्त को जमा कर सकते हैं, फास्टैग रिचार्ज कर सकते हैं। अगर दोस्तों कोई एप्लीकेशन जो है फ्रॉड एप्लीकेशन होती है तो वो इतनी जो है अपडेट नहीं लाती है, इतने सारे जो है फीचर उसमें नहीं बढ़ाती है। अगर उसको फ्रॉड ही करना होगा तो वो जो है ये फीचर्स क्यों लाएगी। तो चलिए यहाँ पर हम रिचार्ज करके देखते हैं आखिरकार इस लिमिट से जो है यहाँ पर रिचार्ज होता है या नहीं होता है। तो मैं यहाँ पर मोबाइल रिचार्ज के सेक्शन में आ जाता हूँ और यहाँ पर अपना ऑपरेटर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ, फैक्स बिल के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे दोस्तों मैंने यहाँ पर फैक्स बिल के ऑप्शन पे क्लिक करा, कर, क्लिक करा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लिख के आ रहा है something went wrong please try again. तो दोस्तों इसमें भी जो है कोई ना कोई बग है इस एप्लीकेशन में, तभी जो है यहाँ पर हम अपना रिचार्ज नहीं कर पा रहे हैं। तो दोस्तों बहुत जल्दी जो है आप इसे जो है सेवा का लाभ उठा पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही दोस्तों इसके जो है पैसे ट्रांसफर होने लगते हैं तो हम आपको वीडियो बना देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।